दोस्तों कई बार होता क्या है कि हम इंटरनेट पर कोई important काम कर रहे होते हैं या YouTube पर कोई movie बैरा देख रहे होते हैं तो इसके लिए हमें अपने phone का data on करना पड़ता है और अगर इसे बीच हमारा कोई मित्र हमें बाटसप पर message करता है तो इसके पास double tick सो होने लगता है जिस देखें तो नमस्कार यार मैं आज उसकुमार और आप देख रहे हमारा इंटरेस्टिंग टैक चनल अल्टे इनफॉर्मर दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप मोबाइल का data on रखते हुए बाटसप पर offline कैसे दिख सकते हैं तो यार वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और यह दि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बैल नोटिपिकरशन को आल प आपने फोन की बार आ डिस और आप अपको अपनी सइटिंग को ओपन कर लेना है सुनकी सैटिंग को ओपन करने के बाद को आपको यहां पर एप मेंचे बहुत इसन मिलेगा रहन को दूंडेनेनौन है श्यकलेको को बार आपको सेम कमपनीनेरे बाहाफ होना दोमारे शूब तो यहां पर आपको सो होने लगेंगे तो यहां पर आपको बाटसप में बाटसप को डूंड लेना है तो मैं यहां से बाटसप को डूंड लेता हूं और इस पर क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद आपको यहां पर डाटा यूसेज स्टेटस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद आपको network permission पर क्लिक करना है तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का interface होगा यहां पर आपको तीन option दे रहे होंगे एक तो close by-fi by-fi and mobile data तो आपका by-fi and mobile data पर क्लिक करा हुआ होगा तो इसका मतलब क्या हुआ आपके phone का जो बाटसब पर वह अभी आपके phone से mobile data और by-fi एक्सिस कर रहा है जब आप ओ mobile data on करेंगे तो यह access कर लेगा और आप online आ जाएंगे लेकिन दोस्तों अगर आप close पर क्लिक कर देते हैं तो आपके phone का बाटसब आपके phone से data access नहीं कर पाएगा और आप offline देखेंगे तो दोस्तों अगर आप offline देखने चाहते हैं mobile data on किये तो आप यहां से इसे close कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताना है मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद